नमस्कार दोस्तों, मैं गोविंद गुप्ता और आप देख रहे हैं Bhojpuri Entertain Star News. दोस्तों, आज मैं मिलाने जा रहा हूं आप सबको भोजपुरी के बड़े music director arya sharma ji से, जो कि देखिए हमारे साथ बैठे हैं। आज इनका हम अपने चैनल द्वारा इंटरव्यू लेने जा रहे हैं।
नमस्कार सबके भोजपुरी देखे वाला सुने वाला सभी भाई लोग के प्रणाम बा। हम आप सबके छोट भाई music director arya sharma में।
आर्या जी, आपके हर गाने इतने सुपर हिट हो जाते हैं, इसमें क्या जादू है, आप बताएंगे हमारे दर्शकों को?
देखिए, गाने हिट होने के पीछे ना बहुत बड़ा राज होता है। Lyrics writer, composer, music director, company वाले और सिंगर, जितने भी लोग हैं सभी लोगों का बहुत ज़्यादा मेहनत रहता है, तब जाके गाना प्रॉपरली हिट होता है या व्यूज़ भागता है या पब्लिक लोग सुनते हैं, उसे प्यार आशीर्वाद देते हैं।
जी जी बिल्कुल। और सर आप बताएंगे, चीत बद, चीत बदली हो गया और जैसे कि नदी बीच नैया डोले, ये सब करोड़ों में व्यूज़ जा रहे हैं।
जी जी।
क्या आप सोचे थे कि ये सब गाने इतने करोड़ों में व्यूज़ जाएंगे जब इस, इनका म्यूज़िक आप बना रहे थे?
देखिए, म्यूज़िक बनाते टाइम तो हम लोग ये बस इतना समझ सकते हैं कि ये गाना सुनने में अच्छा लग रहा है और हमेशा से हम लोग का प्रयास रहा है कि हम लोग कुछ अच्छा गाना बनाएं और कोशिश भी करते हैं। और उसके जब गाने रिलीज़ होते हैं तो उसके बाद का टोटल वर्क होता है कि पब्लिक कितना प्यार उस गाने को दे रही है। हम लोग तो अपने तरफ से हमेशा प्रयास करते हैं कि जो भी गाना हो वो हर लोगों की इच्छा होती है कि ब्लॉकबस्टर जाए, हिट जाए। बाकी पब्लिक के हाथ में है कि वो कितना प्यार आपके गाने को दे रही हैं।
ठीक है सर। और आप आज इस मुकाम पर अपने जीवन में पहुँचे हैं सर, तो आप जी आज जिस मुकाम पर हैं, इस मुकाम पर आने के बाद आप अपने आप को मतलब किसी को आदर्श मानते हैं सर, जिसको आपको देखकर इतना आगे बढ़ चुके हैं सर?
जी। देखिए, सबके जीवन में कुछ ना कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उनको अपने लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा सपोर्टिव होते हैं। और मेरा हमेशा से है कि मेरी फैमिली इसमें बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट की है और जो लोग भी मिलते गए मुझे ना इंडस्ट्री में, सब लोगों का प्रॉपर से सपोर्ट रहा है। कभी भी ऐसा कुछ नहीं हुआ कि हाँ ठीक है आपके प्रति निगेटिव बातें हैं कि आपको सपोर्टिव नहीं मिल रहा है चाहे कुछ वर्क नहीं, सब लोगों ने काफ़ी मुझे सपोर्ट किया और अभी भी करते हैं, नो डाउट। जो लोग भी मिलते हैं, अब पता नहीं उनका बड़प्पन है कि क्या है, हमेशा बोलते हैं कि वाकई में आप अच्छा काम करते हैं, आप अच्छे हैं। Thank you सबको।
जी जी सर, आप आप ऐसा काम कर रहे हैं इसलिए आपको सपोर्ट मिल रहा है सर।
हाँ जी जी, thank you.
और सर आपका एक दिन में कितना सॉन्ग्स रिकॉर्डिंग का रिकॉर्ड है?
देखिए, मेरा ऑलरेडी तीन चार ब्रांच है यहाँ से लेके पटना तक, और बोला जाए तो प्रॉपर तरीके से पाँच से दस गाने पर डे रिलीज़ होते हैं मेरे।
सर आपको अ, एक सवाल पूछना चाहेंगे कि इस बार जो 2021 में बोल बम गाने की भरमार लगने वाली है सर, तो आपको अ, मतलब आप कैसा मतलब आप किन किन स्टार के साथ कैसे कैसे गाने रिकॉर्ड करने वाले हैं, अगर आपके लाइन में है गाने, ऐसे कुछ बताना चाहें आप दर्शकों को कुछ तो फिर।
जी जी। देखिए, अभी बहुत लास्ट टाइम का हम लोगों ने किया था खेसारी भैया के साथ गाना, नाच के मलकिनी सारेगामा पा कंपनी के माध्यम से रिलीज़ हुआ था। वाकई में बहुत बड़ा गाना हुआ वीडियो के साथ। ऑडियो तो मैंने कोशिश किया ही था और साथ ही साथ भैया ने भी ये पूछा कि अब लगा था कि मैंने तोहर गाना बनावल बहुत बड़ा बनल कि ना। बोले वाकई में ये गाना बहुत बड़ा बनल। और वाकई में जब नहीं होता कि कोई काम आप बहुत मेहनत से कर रहे हैं और वीडियो टीम भी उतना मेहनत कर दे, साथ ही साथ प्रमोशन भी उतने अच्छे तरीके से हो, तो वाकई में बहुत मज़ा आता है। तो सीरियसली नाच के मलकिनी गाना बहुत अच्छा चला और अभी भी चल रहा है। करेंट लास्ट टाइम का रिलीज़ है मतलब वो गाना भैया के साथ। और उनका काफ़ी सारा बोलबम सॉन्ग हमने किया है जो अभी बनारस में शूट चल रहा है। साथ ही साथ प्रमोद भैया का भी मैंने बहुत सारा गाना किया हुआ है, आज ही रिलीज़ हुआ है वेब कंपनी के माध्यम से। कंटिन्यू सभी लोगों के साथ में आ रहा है। और भी कुछ हैं लोग जिनके साथ मैं, ऐसे तो लगभग इंडस्ट्री में जितने भी लोग हैं सबके साथ मैंने वर्क किया है, बट कुछ नए चेहरे देखने के साथ में मिलेंगे। अभी वो हाइड है, बिल्कुल मैं बताऊंगा कि इनके साथ वर्क हो रहा है।
ज़रूर ज़रूर सर ज़रूर।
एक बड़ा सवाल है आर्या सर कि जैसे कि कोई सिंगर जब भोजपुरी इंडस्ट्री में एक स्टार बनने के लिए आता है तो उसे क्या पहले शुरुआत अश्लील गानों के से ही स्टार्ट करना चाहिए ताकि वो स्टार बन जाए, ये मानसिकता लेकर आते हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इस पे तो मैं एक ही बात बोलूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि अश्लील गाने से ही इंसान हिट हो सकता है। अगर गाने वाले तो बहुत लोग अश्लील गाए, अब देखने सुनने का भी नज़रिया होता है एक तरीके से बात बोला जाए तो किसी भी इंसान का। तो क्या मैं बोलूँ, एक आपको क्या चीज़ का एग्जांपल दूँ, अभी ऐसे बहुत कंफ्यूजन वाला सवाल है मेरे लिए, बट मैं एक एक एग्जांपल तो आपको दे ही सकता हूँ। हिंदी में लोग बोलते हैं ना साइकिल चला रहे हैं, हम लोग बोलते हैं साइकिलिया चलावता, तो शायद मुझे लग रहा है कि वो चीज़ लोगों को बर्गर लग जाए, साइकिलिया चलावता, क्योंकि हमारी जो भोजपुरी है ना एकदम ठेठ भाषा है, जो खड़ी बोलते हैं ना एकदम, कि मतलब ले लेबदा पिटाऊ वाला बात <laughs> एकदम खड़ी बोली है।
जी जी।
बट वाकई में उसी मीठापन भी है, बहुत ज़्यादा मीठा भी भाषा है वो। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप वल्गर गाने गा के ही हिट होंगे, अच्छे गाने वाले भी लोग हैं, शुरू से लोग गा ही रहे हैं, हिट भी हो रहे हैं, चलते भी हैं। हिंदी में भी है, अब देखा जाए तो, तो हिंदी में भी बहुत सारे वल्गर गाने हैं, भोजपुरी में भी हैं, बट वही है कि अच्छा गाना गा के भी आप आगे आ सकते हैं।
हाँ जी जी है। हम्म,
ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप वल्गर गाना गाइए। हम हम लोग का जितना प्रयास होता है कि कम से कम हम लोग जितना वर्ड हो सब क्लियर रखें, अच्छे अच्छे गाने बनाएं, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी भी फैमिली Facebook से, इंस्टा से, व्हाट्सअप से, हर एक जगह से जुड़ी हुई है। आप अच्छा गाना गाइए, बेस्ट है, वो भी चलेंगे, बस मेहनत करिए। जितना गाना आप बनाने में मेहनत करते हैं ना, उतना प्रमोशन में भी कीजिए, जाहिर सी बात है गाना चलेगा।
जी जी।
लोग क्या करते हैं अक्सर कर, हाँ भाई गाने बन गए, जल गया ना, अब चैनल वाले का काम है छोड़ दो, व्यूज़ भग जाए, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने पे खुद पे मेहनत करना पड़ता है जब तक आप कुछ ना बन जाओ। स्ट्रगल तो हमेशा है, देखा जाए तो अभी भी क्या नहीं है, मैंने मुझे लगता है कि पाँच छः हज़ार गाने मैंने बनाए हैं और अभी भी पर डे नाइट स्ट्रगल करता हूँ कि कुछ नया हो जाए, अच्छा हो जाए।
चल रहा है।
आर्या सर, मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या भोजपुरी इंडस्ट्री में सुधार होनी चाहिए कि नहीं?
देखिए, अगर सभी लोग चाहें तो बिल्कुल होगा, किसी एक के चाहने से कभी नहीं हो सकता भोजपुरी इंडस्ट्री में, मुझे ऐसा लगता है। मैंने भी बहुत प्रयास किया कि कुछ अच्छा बनाऊं, अभी भी प्रयास रहता है, बट ज़ाहिर सी बात है जो लिख के आता है, जो डॉमी आता है, वही लोग बनाते हैं। हम लोग के पास तो ऐसा आता है नारे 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 करके, उसमें समझ में नहीं आता शब्द क्या है।
हाँ सर।
बस नारे नारे आया, हम लोगों ने ट्रैक बना के दिया, गाने रिकॉर्ड होके मिक्स होके रिलीज होने के बाद पता चला अच्छा मैंने ये गाना बनाया था।
बराबर।
तो सब लोग प्रयास करें तो जाहिर सी बात है मैं इस मुहिम में भी शामिल रहूँगा। अगर लोग प्रयास करें कि अच्छे अच्छे ही बनने चाहिए, करिए, मैं आपके साथ हूँ।
सर तो जैसे कि भोजपुरी जगत के दिग्गज कलाकार हैं जैसे पवन जी हो गए, खेसारी जी हो गए, दिनेश जी हो गए, तो इनके साथ आपका कोई अपकमिंग प्रोजेक्ट है जिसे आप बता सकते हैं दर्शकों को?
अभी देखिए, दिनेश जी के साथ भी मेरा प्रोजेक्ट आने वाला है, ये मतलब फर्स्ट टाइम ही मैं काम करूँगा भैया के साथ। और खेसारी जी के साथ भी है, प्रमोद जी के साथ भी है, अंकुश भैया के साथ है, रितेश पांडे जी के साथ में है, कल्लू जी के साथ में है, मतलब जितने भी हैं लगभग सभी लोगों के साथ मेरे बोलबम के संग हुए हैं और कंटिन्यू आएंगे। बस अभी सबका शूटिंग वगैरह चल रहा है अभी फ़िलहाल, तो जैसे होंगे सब सुनने को मिलेंगे।
अच्छा सर, भोजपुरी इंडस्ट्री में एक हाल में ही नीलकमल जी का वीडियो वायरल हुआ है जो कि बहुत ही गंदा है। इस पर भोजपुरी इंडस्ट्री वाले आप बहुत आपत्ति जता रहे हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इस पे तो मैं इसलिए कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि ऐसा मैं अपने लाइफ में फर्स्ट बार देखा हूँ, तो इसका ना ही मेरे पास सवाल है ना ही आंसर है, क्योंकि जब से जन्म हुई है मेरी और जब से भोजपुरी इंडस्ट्री में दस ग्यारह साल से हूँ, तब से ऐसा फर्स्ट बार मुझे देखने सुनने को मिला है, तो इस पर मैं कुछ बोल ही नहीं सकता।
सर, khesari lal yadav भैया से जब आप मिले तो आपको कैसा फील हुआ, फर्स्ट टाइम मिले?
देखिए, अक्सर कर लोग बोलते हैं जो बहुत करीब से नहीं जानते हैं, हमेशा लोग बोलते हैं कि अरे वो एटीट्यूड वाले हैं, ऐसे हैं वैसे हैं, वैसा कुछ नहीं होता है। एटीट्यूड वो नहीं होता है मेरे देखने से, क्योंकि काम के मतलब लेके लोग इतने प्रेशराइज हो जाते हैं ना, इतना व्यस्त हो जाते हैं सभी लोग कि हाँ ये है कि थोड़ा जो हम अपने दोस्तों से एक घंटा तक बात करते थे वो आज एक मिनट भी ना हो पाए, शायद आज ना कल बात करो। बट ऐसा भी नहीं होता है कि लोग मतलब शायद मुझे लगता है उसी चीज़ को देख के लोग, मुझे भी बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे भाई तुम में एटीट्यूड बढ़ गया है, ऐसा है वैसा है, बट वैसा है नहीं। अगर एक्चुअल आप किसी के फ्रेंड हैं ना तो आप इसके सिचुएशन को समझिए कि वो बंदा अगर व्यस्त है, हाँ अगर आपको रिप्लाई नहीं करता तो वाकई में वो गलत आदमी है, गलत है, मैं बोल सकता हूँ मैं गलत हूँ अगर उस उस वे में। बट अगर आपको एक दो दिन में ठीक है व्यस्त हूँ, फिर कॉल किया कैसे हैं क्या है भाई सॉरी बिजी था वगैरह जो भी हो, तो बंदा ऐसा नहीं होता। वाकई में सब लोग मस्त हैं, जितने भी लोगों के साथ मैंने काम किया, खेसारी भैया ही नहीं जितने भी लोग हैं सब वाकई में मस्त हैं, बस यही है कि थोड़ा सा व्यस्त भी हैं, <laughs> बाकी कुछ नहीं।
यस।
तो अ, अ, सर आप अ, ये बताना चाहेंगे जैसे कि अ, आप अ, भोजपुरी में इस मुकाम पर पहुँचे हैं सर मेहनत करके, तो क्या आपको अ, बॉलीवुड से भी कोई ऑफ़र आता है जैसे कि म्यूज़िक वगैरह बनाने के लिए ऐसा कुछ?
देखिए सर, बॉलीवुड का मुझे ऑफ़र आया है और मैं शौकिया करता हूँ बॉलीवुड सॉन्ग। मंथ में एक दो गाने कर लेता हूँ, बस उसमें अरेंजिंग में भी नहीं नाम जाए कोई मतलब नहीं, बस शौक़ के लिए करता हूँ। कभी कभी होता है कि कंटिन्यू भोजपुरी गाना कर रहे हैं, कुछ गुजराती भी हो गए, कुछ मराठी भी हो गए। मुंबई रहता हूँ, भाषा समझ में नहीं आता पर म्यूज़िक कर लेता हूँ। <laughs> और बॉलीवुड के भी गाने मैंने किए हैं।
हम्म हम्म,
तो अभी कुछ चल रहे हैं बड़ा प्लानिंग। और साथ ही साथ आ, लोग एक और बात बोलते थे, मतलब मैं इसके पहले जब भोजपुरी इंडस्ट्री में नहीं था, उसके पहले मैं हिंदी का बहुत सारा वर्क किया हूँ, नाम नहीं लूँगा, किसी के प्रोडक्शन में ही काम करता था, ठीक, और हिंदी का करता था प्रॉपर।
जी। अच्छा। जी।
और वहाँ एक नहीं लगभग दस पंद्रह टीम काम करती थी साथ ही साथ, और बड़े लेवल के बड़े बड़े गाने पे कोई कॉर्ड बनाता था, कोई रिदम बनाता था, कोई अलग अलग सबका काम था, कोई मास्टरिंग करता था, कोई वॉइस देखता था।
हम्म,
तो उस हिसाब से मतलब मैंने सोचा यार इसमें तो नाम भी नहीं जा रहे हैं। और कभी कुछ इंटरनल बातें भी हुई तो मैं सोचा क्यों ना भाई मैं भी कुछ वर्क करूँ।
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि स्वर्ग के सेवक बनने से अच्छा नर्क के राजा रहो, और ठीक है ये अपना जो भी हो, और भोजपुरी से ही अपना जीना खाना सब कुछ है।
राइट। जी।
सर आप अपने स्टूडियो आर्या स्टूडियो के बारे में दर्शकों को कुछ बताएंगे?
देखिए हमारे यहाँ जो भी लोग काम कराते हैं उनके लिए बस एक यही है, हम शुरू से लेके अभी तक वो कहते आ गए और कहेंगे कि हम लोग अपना पूरा एफर्ट देते हैं, और ख़ास करके सिंगर भाई लोग जितने भी हैं मेरे, अगर वो भी अपने तरफ से गाने गायकी को लेके एफर्ट देते हैं, काम करते हैं, थोड़ा सा क्या होता है ना, व्यस्त है ज़िंदगी सबके, कुछ लिमिटेड लोग हैं जो काम कर रहे हैं। अब सिंगर की तादाद हज़ार दो हज़ार में है, म्यूज़िक डायरेक्टर दस पंद्रह है, तो थोड़ा बर्डन होता है काम को लेके, एक नहीं दो दिन बाद मिला, बट कोशिश रहता है कि जितना बेस्ट हो पाए मैं करूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा भी नाम जुड़ा रहता है। जाहिर सी बात है कोई गाना ख़राब होता है तो मेरा भी नाम ख़राब होगा ना। तो और जितने भी मेरे मतलब ब्रांच के गाने हैं, चाहे पटना दिल्ली चाहे मुंबई चाहे जो भी ब्रांच हो मेरा, बिना सुने मैं भेजता नहीं हूँ कहीं पे, वो मैं सुन के ही भेजता हूँ अक्सर कर मास्टर। कोई दिक्कत भी होता है तो मैं बोलता हूँ भाई मैसेंजर पे कांटेक्ट कर लीजिए मेरे से, मेरा Facebook से कांटेक्ट करिए, मैं खुद ही बात करके सॉल्व करूँगा और करता भी हूँ जितना हो पाता है। अगर उसके लिए कोई छूट जाता है तो माफ़ी चाहूँगा, बट प्रयास रहता है जितना बेस्ट हो पाए।
और सर हाँ, जो खेसारी भैया का सॉन्ग्स आ रहा है bhagwan tera dhandha aur badhaye, ये गाना मतलब इसके बारे में बताना चाहते हैं क्या आप दर्शकों को?
bhagwan tera dhandha aur badhaye बहुत पहले का गाना है, बहुत पहले बोले तो एक साल होने को है, मतलब ये रिकॉर्ड हुए और इस पे काम चला छः, मतलब प्रॉपर फाइनल रिकॉर्ड मास्टर निकले छः महीना हो गया इस गाने को। बट वही है कि रिलीज़ में थोड़ा डिले हुआ क्योंकि बहुत सारे भैया के प्रोजेक्ट ऑलरेडी रिलीज़ पे लगे थे, तो इसको थोड़ा डिले करके रिलीज़ किया गया। और उसका वीडियो वाकई में शायद रिलीज़ हुआ है कि नहीं, वीडियो में देखा भी नहीं, ऑडियो रिलीज़ हुआ तो वीडियो इसका बहुत ब्लास्ट बनने वाला है, बहुत ब्लास्ट, क्योंकि वीडियो पे काम हो रहा है काफ़ी अच्छे तरीके से।
ऑडियो रिलीज हुआ है। हाँ। हम्म।
क्योंकि एक छोटा सा क्लिप वायरल हुआ था, मैंने देखा था, बहुत काफ़ी हिट बना है।
हम्म।
तो इस ये कितने मतलब गाने जो सॉन्ग्स है काफ़ी।
देखिए, हम लोगों ने जितना एफर्ट लगाया है ऑडियो पे, जितना मेहनत किया है, भैया ने गाया है, जितने भी लिखा है जो लोग भी, उससे कई ज़्यादा मतलब ज़्यादा एफर्ट वीडियो पे वो लोग लगा रहे हैं, क्योंकि इतने दिन डिले होने का मतलब कि बेस्ट ही जाएगा। हम लोग का भी क्या नाम है, अगर कोई प्रोजेक्ट डिले हो गया छः महीना, साल भर, तीन महीना, तो वाकई में हम लोग कोशिश करते हैं जितना बेस्ट हो पाए, ताकि लोगों को ये लगे कि भाई चलो लेट किया पर अच्छा तो किया कुछ, ऐसा है।
जी सर जी सर हमारी सबकी प्रार्थना साथ में है सर।
अरे बिल्कुल, धन्यवाद।
सर और साथ में ये पूछना चाहेंगे सर कि जैसे कि आप बड़े बड़े कलाकारों को कलाकार के मूवी में जो म्यूज़िक देते हैं तो ऐसा छोटे छोटे जो कलाकार होते हैं नए नए कलाकार आते हैं तो उनको भी क्या आप म्यूज़िक प्रोवाइड करवाते हैं सर?
जी। एकदम मेरे मतलब आ, ऐसा है कि जैसे मुश्किल से कितना स्टार लोग में कितना ही गाना हो पाता है, बीस तीस पचास पर डे का मेरा पाँच रेशियो है, पाँच दिन में मैं निकाल के सब साइड, फिर उसके बाद बाकी सब भाई लोग का ही काम होता है <laughs> मेरे हैं जितने भी लोग हैं। और ऐसा कोई ये नहीं है, मैं सीधा बोलता हूँ अगर आप अच्छा गा रहे हैं बिंदास कांटेक्ट करिए, आपसे ज़्यादा मेहनत करने की गारंटी मेरी है, आप मेरे साथ बैठ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम बैठ के काम कर देंगे, बट अच्छा गाना चाहिए। आप अपने गायकी ऊपर मेहनत करिएगा ना, उससे ज़्यादा हम मेहनत करेंगे, नहीं करिएगा तो हम ऑलरेडी सुस्त आदमी हैं भाई, <laughs> सीधा बता रहे हैं।
जी सर।
अच्छा सर, ये पवन सिंह के साथ आपका बोलबम 2021 में कोई गाना आ रहा है क्या?
पवन भैया के साथ अभी तो कुछ नहीं, अभी तो मतलब काम चल ही रहा है बोलबम का, सीज़न ही है हम लोग का, तो अभी कुछ वैसा आया नहीं ऑफ़र। फ़िलहाल में मैंने लास्ट टाइम गाना किया था यशी फिल्म से, कुकड़ू को मुर्गा जब बोली, उसके पहले मैंने नवरात्रि का गाना किया था पवन भैया के साथ, तो अभी कुछ ऐसा आया नहीं, आएगा तो बिल्कुल हम करेंगे जितना हो पाए।
जी जी बिल्कुल।
सर आप बताइए, भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा पसंद आपको एक्टर कौन लगते हैं?
देखिए <laughs> काम करने के लिए मैं मतलब बचपन से बोलूँ तो मैं भोजपुरी फ़िल्म बहुत कम देखता हूँ, बहुत ही कम। मेरा गांव है, मतलब बिहार से बिलोंग करता हूँ, बट बहुत कम रहा हूँ गांव में, ज़्यादातर अपना पटना, हरियाणा, कोलकाता, अब पूरी ज़िंदगी बाकी टाइम छः साल तो मुंबई में हो गए अभी, तो इधर ही कटा है। तो मैं भोजपुरी फ़िल्म बहुत कम देखता हूँ, गाने बहुत सुनता हूँ, दिन भर सुनता हूँ, मतलब ऐसा है, बट फिल्म बहुत कम देखता हूँ। फिल्म मैं देखता हूँ ज़्यादातर साउथ, तो अपने तरफ के ज़्यादा <laughs> मतलब ज़्यादातर एक्टर दिखते हैं उसमें रवि किशन जी, तो वो बेस्ट बोल सकते हैं कि मुझे वो अच्छे लगते हैं नॉट हाँ विलन के रूप में जो भी मस्त एकदम काम करते हैं।
जी विलन के रूप में वो जी जी।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं साउथ के माध्यम से वो मुझे बेस्ट लगते हैं।
हाँ, वो साउथ इंडियन में मूवी काम किए।
भोजपुरी मुझे लगता है कितना मैं लाइफ में बहुत छोटा था तो सात सहेलियाँ फिल्म आया था पिक्चर देखने गया था गोपालगंज, अपने मेरा घर बिहार में गोपालगंज है, थिएटर में पूरी फैमिली के साथ गया था पिक्चर देखने। उसके बाद भोजपुरी फिल्म मैंने देखा ही नहीं, आज तक नहीं देखा। उसके बाद कभी ना टाइम ही मिला ना, वो बहुत छोटे छोटे थे लोग उस टाइम, तीन चार पाँच रुपये का टिकट कटा के जाते देखने के लिए। <laughs> यही है।
सर आज भी अक्सर ये कहा जाता है कि जैसे कि परिवार के साथ आप भोजपुरी पिक्चर नहीं देख पाते, तो इस पर आपका क्या कहना होगा?
अब एक्चुअली मैं बताऊँ ना तो देखिए ऐसा नहीं है, मतलब कुछ फिल्में अच्छे भी बनते हैं। अभी तो देखा जाए तो बॉलीवुड में भी ऐसा ऐसा पिक्चर हुआ है, परिवार क्या भाई के साथ नहीं देख सकते <laughs> दूसरा बात तो थोड़ा क्या है ना, अब जो हम ऑलरेडी भोजपुरी से बिलोंग करते हैं, गांव की भाषा जानते हैं, तो जाहिर सी बात है कॉमन है, हम देख सकते हैं पिक्चर।
जी जी। जी सही सही बात। जी।
और रही बात तो थोड़ा सा मैं तो भोजपुरी देखता ही हूँ, मैं साउथ ही देखता हूँ फिल्म।
जी।
<laughs> साउथ पर डे देखता हूँ, हमेशा पिक्चर देखता हूँ, कोई ऐसा बा, बाकी नहीं होगा फिल्म जो मैं नहीं देखा, हर एक फिल्म देखता हूँ साउथ का। सरकार
सर रिसेंटली ये बात हो रही थी कि भोजपुरी में सेंसरशिप आने वाला है, तो इस पर आप कैसा
बहुत बेहतर है, आ जाए तो हम भी साथ हैं।
साथ देंगे सर?
जैसे देखिए जहाँ नहीं होता है आ, कि जहाँ सभी लोग जुड़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कोई अच्छा काम मुहिम चल रहा है तो सभी लोग साथ दे रहे हैं, हम हमेशा से उनके साथ में और रहेंगे भी।
जी। जी सर। और सर आप जैसे बोल रहे थे कि आपको गाना सुनना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो आप बता सकते हैं आपको आपके मतलब आपके सुनने के हिसाब से आपको गायक में कौन पसंद है?
आ, सुनने के अनुसार अगर देखा जाए तो सबका एक अलग अलग फील है।
किसका गाना सबसे ज़्यादा सुनना? हाँ जी।
अब हम कहीं पे पूरा ऑर्केस्ट्रा डांस कर रहे हैं तो ठीक है प्रमोद जी का गाना लग जाए, खेसारी भैया का गाना लग जाए, चल रहा है एकदम ढिच्चिक ढिच्चिक, और थोड़ा सा अलग माहौल में है प्यार मोहब्बत में तो सुनिए पवन भैया का गाना मोहब्बत कर गई लखियाँ अखियाँ लड़ल बा जब से, तो सिचुएशन डिपेंड ऑन सिचुएशन की क्या है आपका, उस अनुसार गाना सुन सकते हैं।
जी। जी। जी।
और भोजपुरी में तो बोले तो शरीर का या कोई भी बाहर आपसे आँख से जो दिखती है ना चीज़ें, कोई ऐसा चीज़ नहीं है जिस पे गाने ना हो।
जी।
आप टेबल पे बैठे हैं, आप फ़ोन चला रहे हैं, आप एसी चला रहे हैं, कुछ भी चलाइए, सब पे गाने हैं, बस सर्च मारिए आप मिल जाएंगे।
जी जी हर चीज़। हाँ जी।
नहीं हो तो बोलिए बन जाएगा इधर। <laughs> ऐसा है।
जी सर। सर और ये जानना चाहते थे कि जैसे कि आप बहुत सुपरस्टार लोगों के म्यूज़िक बनाते हैं, तो ऐसा कोई सुपरस्टार है जिसको आपने बहुत ज़्यादा मतलब सबसे ज़्यादा टाइम दिया हो म्यूज़िक के लिए?
देखिए वो क्या होता है ना, म्यूज़िक डोमी स्क्रैच जो आता है उसके ऊपर डिपेंड करता है।
जी जी।
कभी कभी तो ऐसे भी होते हैं, कोई भी फर्स्ट स्टार्टिंग सिंगर ही हो, कुछ ऐसा अल्टर ट्यून आ गया जिसमें वर्क करने में दो घंटा हम चाहें बनाने पर बन ही नहीं सकता, चार घंटा उसके लिए मेरी मजबूरी है लगाना, क्योंकि वो जो चीज़ गाना का रूट खोज रहा है वो हम नहीं देंगे तो फिर मतलब क्या है उस सिंगर को मेरे से काम करा के।
जी। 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 जी।
तो ये डिपेंड नहीं करता है कि हाँ ये है, बस क्यों डिपेंड करता है स्क्रेच कितना बेस्ट है। आप यूट्यूब पे सर्च मार के देख लीजिए, मेरे जितने भी नए कलाकार लोग हैं, अगर उसका वाकई में उस हिसाब से धुन बना है, कंपोजिशन है, तो मैंने उतना एफर्ट लगा के वो काम किया है।
जी।
वो डिपेंड नहीं करता, बस हाँ अच्छा गाने वाला हूँ, क्योंकि मज़ा आता है ना। कोई हम लोग जब काम करते हैं तो सुनने में जितना बेस्ट लगेगा उतना ही बेस्ट चीज़ें बनती हैं।
जी ज़रूर सर। और सर साथ ही ये पूछना चाहेंगे कि जैसे कि काफ़ी सारे कलाकार यहाँ पर आते हैं तो जैसे कि एकदम जो अभी स्टार्ट करना चाहता हो ये फ़ील्ड में म्यूज़िक के फ़ील्ड में जैसे आप जिस लेवल पे मुकाम पर पहुँचे हैं सर अगर कोई जो यूथ है अगर वो ये मुकाम पर वापस आपके मुकाम पर पहुँचना चाहता है सर तो उसे क्या करना पड़ेगा अगर ऐसा कुछ गाइडेंस दे सके आप सर?
सबसे पहले तो आप म्यूज़िक देखिए, म्यूज़िक का अलग अलग पार्ट है, अलग अलग पार्ट में चलता है। कोई हारमोनियम अच्छा प्ले करता है, कोई मेलोडी अच्छा प्ले करता है, किसी को रिदम का सेंस बहुत अच्छा है। मैं तो एकदम डब्बा हूँ, मुझे कुछ नहीं आता, सीरियसली मैं बताऊँ तो एकदम ज़ीरो हूँ। बस हमेशा सीखते रहता हूँ कि कुछ हो पाए, प्रयास में रहता हूँ।
ऐसा मत बोलिए सर।
बट यही म्यूज़िक बनाने के लिए सेंस बहुत ज़रूरी है कि म्यूज़िक में मतलब कोई क्यों चल रहा है तो इसके आगे हम क्या प्ले कर सकते हैं, इसके पहले क्या, इसके नीचे जो रूट चल रहा है वो कैसा रूट चलना चाहिए, ये बहुत मायने रखता है।
जी।
और एकदम जो स्टार्टिंग है ना, स्टार्टिंग करने के लिए तो आप हारमोनियम सीखिए, फिर उसके बाद मिडी पार्टीशन सीखिए, उसके बाद एक अच्छा प्रॉपर क्लास ले लीजिए, पूरा सॉफ्टवेयर का नॉलेज हो जाए आपको, कंप्यूटराइज नॉलेज है, प्रॉपर music director करने के लिए बेस्ट है, एक एक स्टेप एक एक स्टेप करके।
जी।
सर जाते जाते हमारे दर्शकों को कुछ कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, हम यही कहना चाहेंगे कि भोजपुरी समाज धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, गानों से लेके फ़िल्मों तक। और हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे यहाँ के एक्टर, हमारे यहाँ के सिंगर अब विदेश में भी लोग सुने जा रहे हैं, विदेश में भी देखे जा रहे हैं। और कहीं ना कहीं चाहे वो रवि किशन जी हों, चाहे वो पवन जी का गाना हो, कहीं ना कहीं विदेश में भी लॉलीपॉप गाना बजा है।
जी जी।
बहुत पहले हम लोग तो बचपन से सुनते आ रहे हैं। तो ये हमारे लिए और हमारे समाज के लिए बहुत ही बड़ा खुशी का बात है। तो हम यही चाहेंगे कि आप लोग भी सपोर्ट करिए जैसा हमेशा करते हैं, और बढ़ावा दीजिए। और आप लोग का जाहिर सी बात है, जब लाइक comment सब्सक्राइब दो लोग वर्ड बोलते हैं तो बड़ा खुशी मिलता है। नहीं तो पैसे के मामला में देखा जाए तो कुछ नहीं है टेक्नीशियन के पास, वही पाँच हज़ार दस हज़ार पे पूरा जीवन खटना है। बट हम लोगों को अब खुशी मिलती है ना, अगर कोई गाना बना के भेजते हैं, कोई सिंगर बोलते हैं नहीं भैया आप अच्छा काम किए, एक नहीं होता है कि आप उसमें कुछ ख़राब भी है तो ठीक है भैया इसमें और कुछ अच्छा कर सकते हैं क्या, तो मिलता है कि चलो भाई इसमें अब अच्छा किए हैं वो और अच्छा कर सकते हैं। चाहे कोई गाना ही प्रेजेंट किए, लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार आशीर्वाद मिल रहा है, तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। उससे हम लोग को और ये होता है, एनर्जी मिलता है, हाँ भाई अगला गाना इससे भी ब्लास्ट करना है, कुछ ऐसा बनाना है, तो ये चीज़ें होती हैं। बस आप लोग भी बढ़ावा दीजिए, आप लोग का प्यार सपोर्ट मिल जाए इतना हम लोगों के लिए काफ़ी है और कुछ नहीं चाहिए बस।
धन्यवाद सर हमारे चैनल से जुड़ने के लिए।
धन्यवाद आप सभी लोगों को।